भोजपुरी में क्राइम दिन पर दिन बढ़ते जा रहा है। आप देख सकते हैं पवन के बेटी सपनवा में आती है, खेसारी के बेटी से लव हो गए, खेसारी के बेटी जिंदाबाद, खेसारी के बेटी जिंदाबाद। उसके बाद आया दूसरा शख्स गाया है गाना रितेश पांडे की बीबी सपनवा में आती है। और ये विवादों में चल रहा है भोजपुरी पूरी इंडस्ट्री। हर लोग चाहता है कि हम हिट हो जाएं कोई भी बहाने से, इसलिए अश्लील गाना का परोसा जा रहा है। आप देख सकते हैं हर जगह एक गाना खेसारी लाल यादव ने गाया था चाची के बाची सपनमा में आती है। उसके बाद खेसारी के बेटी सपनमा में आता है, पंकज सिंह ने गाना गाया। उसके बाद उसकी बहन के नाम से गाना गा दिया। तो अश्लीलता ही दिन पर दिन बढ़ते जा रहा है, क्राइम भरपूर हो रहा है और इस पे कोई रोक नहीं लग रहा है। अभी जस्ट रोक लगा था लेकिन फिर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है और हर दिन एक नया चेहरा लंच होते जा रहा है। आप देख सकते हैं ये पोस्टर में जो भी आप तस्वीर देख रहे हैं सभी नया शख्स है और सभी अपना नसीब आजमाने के लिए निकल चुका है। और दिन पर दिन हर दिन एक से एक गाना बना करके परोसा जा रहा है। इसका अंजाम क्या होगा उनको पता है, फिर भी उन्होंने डरने का नाम नहीं ले रहे हैं। अभी पंकज कुमार को अखिलेश कश्यप और उनके साथी भोजपुरी जगत की जो भी लोग हैं उन्होंने बुला करके माफ़ी मांगे थे, क्योंकि भोजपुरी में इंडस्ट्री में जो भी अश्लील परोसा जा रहा था उसके ऊपर अफवाह बहुत ज़्यादा हो गया था, इसके लिए उनको माफ़ी मांगना पड़ा। क्योंकि भोजपुरी इंडस्ट्री इतना खतरनाक है जहाँ पे जिसको चाहेगा उनको बना सकता है, इसलिए उनको पता था कि आगे बहुत मामला गड़बड़ हो जाएगा, इसलिए उन्होंने माफ़ी मांग लिया। फिर भी रुकने का नाम नहीं ले रहा है। भोजपुरी इंडस्ट्री में हर जगह अश्लील गाना परोसा जा रहा है। धन्यवाद, देखते रहिए।
इंडिया तक राजदेवी न्यूज चैनल के सभी न्यूज आप तक जल्द से जल्द पहुंचे, इसके लिए आप लोग लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी को जरूर दबाएं।